सूर्य मंदिर एक प्रमुख कामरपाशान धर्मस्थल है, जो ओडिशा राज्य के कोंडा गाम में स्थित है। यहाँ ओडिशा के प्रमुख परियतन स्थलों में से एक है और अपनी विशिष्ट का एतिहासिक महत्व और भव्य स्थापत्य के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ प्रसिद्ध मंदिर भारतिय संस्कृती, धर्म और स्थापत्य की एक महान कृती के रूप में मान्यता प्राप्त है। सूर्य मंदिर का निर्माड तेरवी शताबदी में राजा नर्सिंग देव द्वारा किया गया था आई सूर्य मंदिर का निर्माड तामर और सोने के मिश्रित मित्ती के ब्रिक से किया गया है और ते सूर्य का दर्शन करने के लिए एक मार बनाया गया है जिसे बद्री-बद कहा जाता है यहां परियतत भगवान सूरी के उदे के समय आए जाने के लिए धन्यवाद करते हैं और अपने अपने इच्छित संकल्प को पूरा करने की कामना करते हैं सूर्य मंदिर के मुख्य आकार और संद्रचना में सौर्मंदल के आकार और गती की प्रतिक्रिया का प्र महत्वपूर्ण पॉरानिक और सांस्कृतिक परमपरा का हिस्सा है, जो भारतिय संस्कृति में गहरी रूप से स्थापित है। यहां मंदिर की प्रकाश संचारत करने और देवताओं को यात्रा कराने के एक अद्वितिय तरीके को प्रतिश्थित करता है। मंदिर रत में चक्रों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है इन चक्रों को मंदिर रत की चाल और गतिविधियों के लिए उप्योग किया जाता है मंदिर रत की यात्रा अपने आप में महत्वपूर्ण होती है इस यात्रा में लोग धर्मिक गानों और भजनों को गाते हैं परंपरागत नृत्य करते हैं और आर्ती और पूजा करते हैं चक्र और सूर्य घडी संडायल दो अलग-अलग वैज्ञानिक उपकरण है चक्र वैज्ञानिक द्रिष्टी से चक्र एक प्रमुख मशीनी की आविश्कार है जो कई कारियों को सरल बनाने के लिए उप्योग होता है सूर्य मंदिर आधिकाल से सौर्मंडल और आध्यात्मिक्ता के बीच संबत को दर्शाता है मंदिर रत या मंदिर चक्र एक महत्वपूर्ण पौरानिक और सांस्कृतिक परंपरा का हिस्सा है जो भारतिय संस्कृती में गहरी रूप से स्थापित है यहां मंदिर की प्रकाश संचारत करने और देवताओं को यात्रा कराने के एक अध्वितिय तरीके को प्रतिष्ठित करता है मंदिर रत में चक्रों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है इन चक्रों को मंदिर रत की चाल और गतिविधियों के लिए उप्योग किया जाता है मंदिर रत की यात्रा अपने आप में महत्वपूर्ण होती है इस यात्रा में लोग धर्मिक गानों और भजनों को गाते हैं परंपरागत नृत्य करते हैं और आर्थी और पूजा करते हैं चक्र और सूर्य घड़ी संडायल दो अलग-अलग वैज्ञानिक उपकरण है